हेलो दोस्तों, welcome to jector academy. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 10 के science का vvi objective question को देखेंगे, इसलिए आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंदर जरूर देखिए। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है, प्रकाश तरंग उदाहरण है, तो प्रकाश तरंग विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण है। दूसरा क्वेश्चन है, प्रकाश की किरणें गमन करती है, तो प्रकाश की किरणें सीधी रेखा में गमन करती है, प्रकाश की किरणें हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है। तीसरा क्वेश्चन, सर्च लाइट का परावर्तक सतह कैसा होता है, तो सर्च लाइट का परावर्तक सतह अवतल होता है। चौथा प्रश्न है, जिन वस्तुओं से स्वयं प्रकाश उत्सर्जित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो उन्हें आत्मदीप्त वस्तु कहते हैं। जिन वस्तुओं से स्वयं प्रकाश उत्सर्जित होते हैं उन्हें आत्मदीप्त कहते हैं। जैसे कि हो गया सूर्य, दिया, ये सभी जो है आत्मदीप्त वस्तुएं हैं, ये खुद प्रकाश उत्सर्जित करते हैं। ठीक है, चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन है, किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, तो यह अवतल दर्पण से बनता है। किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है तो ये अवतल दर्पण से बनता है। छठा क्वेश्चन, हवा में प्रकाश की चाल होती है, तो हवा में प्रकाश की चाल 2.25 गुना दस पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। हवा में प्रकाश की चाल 2.25 गुना दस पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। सात नंबर क्वेश्चन है, तारे टिमटिमाते हैं, तो तारे टिमटिमाने का कारण है अपवर्तन। ठीक है, प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश तरंग की प्रकृति होती है, तो यह अनुप्रस्थ तरंग होती है। प्रकाश तरंग की प्रकृति अनुप्रस्थ होती है। नौ नंबर क्वेश्चन, दो वक्र दो वक्रीय पृष्ठों से घिरे ठोस माध्यम को क्या कहते हैं, तो गोलीय लेंस कहते हैं। दो वक्रीय पृष्ठों से घिरे ठोस माध्यम को कहते हैं, क्या कहते हैं, गोलीय लेंस कहते हैं। दस नंबर क्वेश्चन, लेंस के केंद्रीय बिंदु को क्या कहते हैं, तो प्रकाशीय केंद्र कहते हैं। लेंस के केंद्रीय बिंदु को प्रकाशीय केंद्र कहते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, मानव नेत्र में होता है, तो ये उत्तल लेंस होता है। मानव नेत्र में कौन सा लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है। बारह नंबर क्वेश्चन, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है, कारण है समंजन क्षमता। समंजन क्षमता के कारण क्या करता है मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है। ठीक है, चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, मानव नेत्र जिस भाग का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है दृष्टिपटल। मानव नेत्र जिस भाग पर प्रतिबिंब बनाते हैं वह क्या है दोस्तों, दृष्टिपटल है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुदर सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी लगभग कितना है, पच्चीस सेंटीमीटर। सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है, ये कितना होती है, पच्चीस सेंटीमीटर।
पंद्रह नंबर है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तित किया जाता है पक्षामी द्वारा किया जाता है। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है पक्षामी द्वारा। चलिए दोस्तों अब सोलह नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। सोलह नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश के किस रंग के लिए तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? तो प्रकाश के लाल रंग के लिए तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है और बैंगनी रंग के लिए तरंगदैर्ध्य कम होता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, दूरदृष्टि वाले साफ साफ देख सकती है। दूर दृष्टि वाले साफ साफ देख सकते हैं दूर की वस्तुओं को। जिसको दूर दृष्टि है वह दूर की वस्तुओं को देख सकती है, लेकिन नज़दीक की वस्तुओं को नहीं देख सकती है, ठीक है। और निकट दृष्टि वालों के लिए क्या है कि वो निकट की वस्तुओं को देख सकते हैं लेकिन दूर की वस्तुओं को नहीं देख सकती है। अठारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया होती है तो सिलियरी पेशियों द्वारा होता है। नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया होती है सिलियरी पेशियों के द्वारा होती है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे साथियों, सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है तो ये वास्तविक और उल्टा होता है। सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है? तो ये वास्तविक और उल्टा होता है। बीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे साथियों, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति किस चश्मे को इस्तेमाल करते हैं? तो अवतल लेंस का चश्मे का उपयोग करते हैं। निकट दृष्टि दोष वाला जो व्यक्ति होता है, ठीक है, उसका जो चश्मा बना होता है ना, वो कौन सा उपयोग करता है? अवतल लेंस का बना हुआ उपयोग करता है, ठीक है। लेकिन दूर की वस्तु जिसको मान लीजिए दूर दृष्टि दोष है तो वो क्या कहते हैं, उत्तल लेंस से बने चश्मे का उपयोग करता है। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे साथियों, दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति किस चश्मे का इस्तेमाल करते हैं? तो ये उत्तल लेंस का चश्मा का इस्तेमाल करते हैं। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति उत्तल लेंस के चश्मे का बने उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं, ठीक है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन है, रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब किसके द्वारा बनता है? तो यह अभिनेत्र लेंस के द्वारा बनता है। रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब किसके द्वारा बनता है? तो ये अभिनेत्र लेंस के द्वारा बनता है। तेईस नंबर क्वेश्चन है साथियों, विद्युत सिग्नल किसके द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचता है? तो ये तंत्रिकाओं द्वारा पहुंचता है, ठीक है। किसके द्वारा? हक तंत्र तंत्रिकाओं के द्वारा पहुंचता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे साथियों, कभी कभी कुछ व्यक्ति के नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस धून्डिया तथा धुंधला हो जाता है, इस स्थिति को क्या कहते हैं? तो इस स्थिति को मोतियाबिंद कहते हैं, ठीक है। कभी कभी कुछ व्यक्तियों का नेत्र क्रिस्टलीय लेंस धून्डिया तथा धुंधला हो जाता है, इस स्थिति को मोतियाबिंद कहते हैं, ठीक है। ये अक्सर जो है बूढ़े लोग को होता है मोतियाबिंद, ठीक है। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, किसी प्रिज्म में आपतित किरण की दिशा और निर्गत किरण की दिशा के बीच का कोण क्या कहलाता है? ये विचलन कोण कहलाता है, ठीक है। किसी प्रिज्म में आपतित किरण की दिशा और निर्गत किरण की दिशा के बीच का कोण क्या कहलाता है, ये विचलन कोण कहलाता है। जैसे मान लीजिए ये कोई प्रिज्म है और यहाँ से प्रकाश का परावर्तन, यहाँ पर आपतित किरण ये है और ये क्या हुआ, प्रिज्म से अपवर्तित होकर के फिर ये निर्गत हुआ, ठीक है। तो इसको ऐसे बढ़ाएंगे और इसको ऐसे बढ़ाएंगे तो ये वाला जो कोण कहलाएगा वही इसका विचलन कोण कहलाता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू।